लगातार आदिवासियों के नाम पे बड़े बड़े आयोजन और बड़ा खर्चा उनके नाम पे किया जा रहा है और उससे ज्यादा अत्या चार मद्यपदेश में लगातार आदिवासी वर्ग पे बढ़ता जा रहा है वो आदिवासी वर्ग जिसे दस दस फिर गड़ों में गार दिया जा रहा है वो अत्या चार अनाचार जो मद्यपदेश में आदिवासियों पे हो रहा है और अब तो पराकास्ट आ हो गई एक आदिवासी विदायक जो 300 करोड के भस्टा चार के डेम की उसके उपर बात करने कशरा करते हैं तो मुख्यमंत्री और उनकी पूरी टीम प्लिस प्रशासन के द्वारा गुंडागरदी करने का काम करतीए और एक विदायक जो खुद जानलेवा हमला करने का काम करता है और आदिवासी विधायक के उपर अत्याचार के उपर जो सदन के मुखिया है जब आस्पती आदिवासी बनी दी तो कही ना कही डांस करने का काम करेते हैं नत्य करने का काम करेते कि आदिवासीयों के साथ न्याय हुआ और जब एक आदिवासी विधायक जिसके आदिवासियों की विरोधी मानसिकता भारती जनता पार्टी की है जो अत्याचार करती है जो अनाचार करती है जो आलक्षण को खतम करना चाहती है और जो कही न कही आदिवासियों के साथ सोशित देसा विवार करती है इसके खिलाफ हमने यहाँ पर आज धरना दिया जब से भारती जनता पार्टी की सरकार प्रदेश और देश में आई है तब से लगातार आदिवाशियों के साथ अन्याय अत्याचार किया जा रहा है हमारे मूल संस्कृति को छेड़ने का काम किया जा रहा है आपको बता दू नेमावर में हमारे नवालिक बच्चीयों को बलतकार करने के बाद दस फिट गड़े में गड़ा दिया गया और सिवनी में हमारे आदिवाशी भाईयों को घर से निकाल करके पीट पीट करके मार डाला गया नीमच में गाड़ी के पीछे बांद करके घसीटा गया हमारे भाई की मृत्तु हो गई इस तरह से विश्व आदिवासी दिवस के दिन ही लटेरी में गोली सरकार की चली और आदिवासी की मृत्तु हो गई इस तरह से गंभेर परिस्थिति प्रदेश में आधिवासियों के साथ घट रही है अधिवासियों के साथ घट रही है अधिवासियों के सम्मान करना पड़ेगा अधिवासियों के सम्मान करना पड़ेगा अधिवासियों के साथ घट रही है इस पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यापस जबाद शेयर करें धन्यवाद अधिवासियों के सब्सक्राइबाद